हेलो स्टूडेंट्स हो आई यू आज की हिंदी कक्षा में आप सबका स्वागत है तो सबी बच्चे अपनी अपनी हिंदी भाषा मादरी बुक रफ कॉपी और पैंसी लेके बैट जाएं और ध्यान कूर्वक आज का सेशन अटेंड करें बच्चों आज का हमारा टापिक है छोटेऊ की मातरा तो सबी बच्चे अपनी अपनी बुक का पेज नमबर 1919 निकाल लें चोटेव की मातरा, तो बेठा जैसे हमारी स्वरों की मातरा हैं चल दी हैं, आपको पता है हम सभी ने पहले बड़ा चोटी बड़ी की है, तो आज हम करेंगे चोटेव की मातरा. तो छोटेओं की मात्रा को पढ़ने का हमारा बेटा जी मेरो देशे ये है कि छोटेओं की मात्रा को पढ़ने के बाद आपको छोटेओं की मात्रा के सारे शाबद अच्छी तरह से पढ़ने के साथ साथ लिखने भी आ जाएंगे तो बेटा page number 19 करवाने से पहले मैं आपको छोटेओ की मातरा के बारे में थोड़ा समझाना चाहती हो तो सभी बचे ध्यान से सुनो छोटेओ की मातरा बेटा छोटेओ की मातरा का सबसे पहले तो यह है कि छोटेओ की मातरा की sound कैसे होती है और छोटेओं की माता का चिन कैसा होता है तो पहले मैं बता दूँ छोटेओं की माता की जो sound होती है बेटा वो होती है और जो उसका चिन होता है जीरो लगाके C जीरो लगाके C और इसका जो sound होती होती है लेकिन बेटा एक रव्यंजन ऐसा है जिसके ये पैर के नीचे नहीं लगाई जाती ये इसकी पीछे लगाई जाती है छोटेओं की मात्रा जो है वो व्यंजनों के नीचे लगाई जाती है लेकिन र में छोटेओं की मात्रा जो है वो पीछे लगाई जाती है तो बेटा आप ध्यान से देखो स प्लस छोटाओं सु ज प्लस छोटाओं जु प प्लस ल पल देखो इसमें कोई मतला का प्रियोग नहीं हुआ हुआ है अगर अब इसमें हम छोटाओ लगाते हो तो देखो कौन सा नहीं शब्द बन की आएगा प प्लस छोटाओ प्लस ल प को छोटाओ पू ल पूल पूल मींस ब्रिज सबको दिखाई दे रहा है ना ब्रिज क प्लस ली कली अगर हम उ की मातरा एड़ करते हैं तो देखो क प्लस छोटाओ प्लस ली क को छोटाओ कू कूली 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 मीस पॉटर अब जैसे बेटा मैंने पहले ही बताया है र में छोटे उ की मात्रा हम पीछे लगाते हैं तो देखें अब इसके र प्लस छोटा उ प्लस ची रू ची ग प्लस छोटा उ प्लस र प्लस उ ग को छोटा उ गुरू क्लियर हो गया अब देखो र में जो छोटे उ की मात्रा वह पीछे लगी हुई है अब देखो सत सत स को छोटवू सु त सुत स सु बन बन बुन ब को छोटवू भू न बुन ब बू टन टन टुन चोटव की मात्रा कर से गय को छोटव की मात्रा लगाओ मेटा देखो यह सारे व्यांजन है तो इसमें आपने सब भी ने व्यांजनुमु में नीचे जैसे मैंने पताया चोटे उं की मात्रा में लगाने में पञ़े तो ज़ोटवू रू अब देखो जैसे मैंने बताया है र में छोटेऊ की मातरा पैर के नीचे नहीं लगती है पीछे लगती है र को छोटेऊ की मातरा पेज नमबर 19 छोटेऊ की मातरा देख कर और पढ़ कर समझिये ध प्लस छोटेऊ की मातरा दू ज प्लस छोटेऊ की मातरा जू क प्लस छोटेऊ की मातरा कू म प्लस छोटेऊ की मातरा मू चित्र देख कर समझिये और पढ़िये बेटा यहां पर हमें चित्र दियों में हैं, हमने इसको अच्छे से देखना है, समझना है और पढ़ना है प को छोटा हूँ, पुल, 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 पुल मीज ब्रेज, ब-R-I-D-G-E, ब्रेज म, ध को छोटा हूँ, धू, म, धू, मधू, मधू मेंज हनी, H-O-N-E-Y, हनी next is क, क को छोटा हूँ, कुली, कुली, कुली मीज पॉटर, P-O-R-T-E-R, पॉटर ग को छोटा हूँ, गु, लकुआब, लाब, गुलाब, गुलाब मीज रोज, R-O-S-E, रोज जग को आ, म को छोटा हूँ, मू, न, जामुन, जामुन मीज जामुन, J-A-M-U-N, जामुन नेक्स्ट इस बुल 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 एक पक्षी नहीं को बुल बोलते हैं बुल मिसा बुल बुल वी यू वैल दो बेटा आपने देख एक पर चोटे की मात्रा पहले व्हेंजन के साथ आई है जैसे पुल में पा को छोटाओ, मधू में दूसे वाले वंजन के साथ आई है, धू, मधू, अब जामुन में देखो, मध्धम में आई है, जैसे देखो, जगवा, मू, न, म को छोटाओ, मू, क्लियर हो गया बेटा, अब देखो आगे, छोटेओ की मात्रावाले कुछ और शबत पड़िये, धको छोटाओ धू न धुन, धुन में शाउंड, चको छोटाओ चू न चुन, सको छोटाओ सू न सुन, पाको छोटाओ पू लपुल, कको छोटाओ कू लपुल, कूल में अब बेटा इस पंक्ती में आपने पहले वाले वंजन के साथ हमने छोटियों की मात्रा सीखी है अब नेक्स्ट पंक्ती में बेटा हम छोटियों की मात्रा दूसरे वाले वंजन के साथ सीखेंगे ध्यान से देखो और नक चोटाओ, अनू, मनू, तनू, धनू, रगू, लगू, लगू, घक चोटाओ, लगू, लगू में स्मॉल, छोटी-छोटी चीज़े होती हैं ना, स्मॉल जुराब, जक चोटाओ, जुराब, रकवाब, जुराब, जुराब में स्वाग्स, गुलाब, बक चोटाओ, बु, खकवार, बुखार, बुखार मेंस फिवर चुटिया, कक चोटाओ, टक चोटी यकवा, कुटिया, कुटिया मेंस हट, दक चोटाओ, दू, नक चोटी यकवा, दुनिया, दुनिया मेंस वर्ल्ड, गुडिया, बुडिया, पक चोटाओ, रक चोटी यकवा, पुडिया, पुडिया मेंस पैक, चोटे-चोटे जो पैक पुन् really पiste देल उसका हम बोलता हैं पुडिया सुतले पूतले पूरुष पूरुष मेम बुलबुल चुलबुल गुन गुण कॉच्छ घुटक्षट उस्तम पुम कंप कंप संधूर बेटा जो आपके ममा यूज़ करते हैं ना सुन्दूर सुन्दूर को हम हिंदी में कुम-कुम बोलते हैं आपके मम्मा माते पर लगाते ना सुन्दूर गुमसुम, गुमसुम means quiet, तुन्टून, गख छट्टाउ, गु जर रकवात, गुछराथ, गुछलशान, फुटपात, चुपचाप, चुपचाप means silent, फक छट्टाउ ल, फुल जर रकबड़ी, फुल जड़ी, फुल वारी, फुल वारी means garden, गार्डन को हिंदी में बोलते हैं फुल वारी तो बेटा आज आपने पढ़ा है 1919 पेज आपने अपने ममा के पास बैटके 20 पेज को रीड करना है और छोटे उकी मात्रा जैसे हमने किया है तो छोटे कि मात्रा के आपने 10 difficult words अपनी rough copy पे सुन्दर सुन्दर से लिख के अपने ममा को चेक करवाने हैं बाई बेटा